पंजाबिया दे खेत औनादे हो के विछ औनादे नहीं रेनगे। पंजाबी शायद नहीं जानदे इंडिया दे विछ कुछ ऐसे कärणून ने जेड़े पंजाबिया देनो औनादे तरती दो रौर दूर कर्थदेने। आओ इस गलनों समझन दी कोशिश कर State면 पर उस तो पहले एज बावे कोई भी होवे पावे एक पंजाबी वेल्डिंग करदा होवे दर्खान होवे नालिया साफ करदा होवे या फिर सुन्ने आ रहा ही क्यों नहोवे पंजाबी थे पंजाबी देलिक खेती बाड़ी या जमीन दा बहुत वड़ा महत तवे शायद इस करके भी पहली पाश्चाई गुर्णानक साहिब ने भी अपने खेता वेच खुद हाल वाय सेगे सरकार दी माड़िया नीतिया करके सारे ही देश नू रजावन वाला पंजाबी अपनी ही जरूरता पूरिया नी कर पा रहा है पंजाब चे पंजाब दी शायद ही कोई ऐसी गली होवे जेदे वेच कटो गाट एक जीव बार ले मुलका देवेच जाके नावस्या होवे कईया दी एवी कोशिश रेंदी है कि ओ किसे होर मुलक जान कुछ साल अपनी मेनत करके चार पैसे जोड़के वापस इंडिया आके एक जमीन दा टोटा खरीदन ते अपने कारोबार या खिती बाड़ी नू बदाया जावे पर शायद उना नू ए नहीं पता कि ये गैर कनून नी भी हो सागदाया इस कनून नू समझन देलाई सानू दो चीज़ा समझनिया पहन गिया इंडियन सरकार ने इंडिया तो बार रहन वाले लोगका नू दो कैटेगरी चे वंडे आया जिन्नों NRI ते OCI केंदे है NRI ते मतलब है Non Resident Indian जेड़ा Indian citizen होवे पर इंडिया तो बार रह रहा होवे उन्नों NRI केंदे है और OCI Overseas Citizen of India नू केंदे है OCI कार्ड उन्ना लोगका नू मिलदा है जेड़े Indian citizen नहीं ने पर उन्ना दी रूट्स इंडिया तो ने एक्जामपल दे तौरते अगर मेरे फादर साब एक Indian citizen ने पर मैं Canadian citizen है ते मिन्नों OCI कार्ड मिल सागदा है Indian सरकार OCI कार्ड इसलिए देंदी है क्योंकि dual citizenship support नहीं कर दी है अगर मैं किसी फोर देशता citizen है ते मिन्नों Indian citizenship नहीं मिल सागदी और एदे बदले Indian government OCI कार्ड देंदी है जो एक super visa वरगा है जेदी validity अब टू 15 years हो सागदी है इदा दी वीडियोस बिनान दे लिए असी बहुत मेनत कर दे हैं ताकि वधिया शूटिंग, एडिटिंग ते research हो सके साथी इस मेनत दे वेच साथ पानली तुसी like, share, subscribe भी कर सागदे हो ते साथे business नो support भी कर सागदे हो अगर तुसी Canada दे वेच रहने हो OCI एक इंडियन सिटीजन है जो किसी होर मुल्क दे वेच रह रहा है OCI एक इंडियन सिटीजन नहीं है पर ओधे parents, grandparents या ओधे spouse एक इंडियन सिटीजन है जेदे करके उननों एक special visa मिलता है जेदी लिमट 15 साल तक हो साथ दी है और मैं सारा कुछ तानों क्यो समझा रहा है तानों थोड़ी देर चे पता लाग जेगा 1973 दे विच इंडियन एकानमी दे हिलात काफी नाजुक सिगे जेदे करके इननने एक law pass किता जिननों फैरा लो केंदे है जेदा मतलब है Foreign Exchange Regulation Act इस Act दे ए मकसद सिगा कि इंडियन करिंसी नों बार जानतों रोकिया जा सके और Foreign Exchange Reserves नों भी कंट्रोल किता जा सके जेदे करके इंडियन एकानमी नों बहुत जादा नकसान हो रहा सिगा और ए फैरा लो सारे इंडियन citizens, international ते domestic business holders ते एनराइस दे उत्ते भी लागू किता गया सिगा इस Act दे विच काफी strict regulations ते guideline सिगया कि किस तरीके दिया Foreign Exchange Transactions हो सक दियाने या फिर नहीं हो सक दियाने और इस Act दी violation या उलंगना करनते बहुत वड़ा जुर्माना भी पैस सागदे सी और उधे नालनाल जेल भी हो सागदे सी क्योंकि इस Act दी violation नों directly criminal offense मनने जानदा है फेरा Act ने Reserve Bank of India नो special powers देती जेदे नालोगे कंट्रोल कार सागदे सी किनना Foreign Exchange Reserve इंडिया तो बार या अंदर आ जा सके और एदे नालनाल RBI ने एवी तैय किता कि किनना percentage foreign exchange तो जेड़ी आमदन हो रही है इंडियन कंपनीस नों surrender करनी पाएगी RBI नो सिंपल पाशाच अगर समझना चाहिए इंडिया अपने पैस्यानों कंट्रोल करन दी कोशिश का रही थी पर हमें ओ monetary value होगे या फिर agricultural land ही क्यों ना होगे पर फैरा लोग काफी ज़दा strict होन कारण international companies ते global trade इंडिया देवच काफी impact हो रहा है और इसे करके इस law नो modify किता है फैरा तो फैमा बन गया foreign exchange management act और नाम तो ही समझ लग रहा है regulation तो management बन चुकिया है जिदा ए मतलब है कि इनना ने काफी सारी penalties कटा देती है ते criminal offenses भी काफी सारे रदगार देते और यह मन्या जन्दा अटल भिहारी वाजपाई दे सरकार ने liberal approach इसले लिती सीगी ताकि इंडिया देविच international trade होर असानी ना हो सके ते पैसे यादा flow होर बदिया तरिक्के ना हो सके और इस currency दे free flow दे नाल इंडिया देविच foreign exchange market नो काफी फाइदा भी होया जे दे नाल overall इंडियन economy नो भी फैदा होया और कई याँ दे वी मन्ना है कि फैमा लौ दे नाल foreign currency exchange नो जिनना बढ़ावा दिता गया सब तो जाला benefit politicians नो होया है क्योंकि ए दे विच कई लूपोल्स भी सिगे जे दे नाल कई politicians अपनी black money नो white चे convert कारे सी दूसरे देशा देविच पैसा और फैमा लौ ही जमेवारे जेदे करके NRIs ते OCIs इंडिया दे विच उपजाओ जमीन ना agricultural land या farmhouse तक भी नहीं खरीच साख देने और अगर वो RBI नो बिना इनफॉर्म करे ऐसा कर देने ते बहुत पारी जुर्मान ना ते जेल तक भी हो साख दी है फैमा लौ दे वाइलेशन दे कई केस सामने आया ने एक केस हाइदरबाद तो भी सामने आया थी जेदे वेच एडी ने चापा मार आ रहा सेकते चार पॉइंट दो छे एकड़ दी जमीन जब्त कर दी सी एक NRID क्योंकि उनना ने फैमा दे रैगूलेशन नो फॉलो नहीं क साथ आया ते एदे नाल गॉवर्मेंट नो बहुत बड़ा इंपक्ट पैसाथ आया क्योंकि हर NRI ए सोच के बाहर नहीं जानदा कि उनने वापस मुड़ना है कई लोग पर्मनेंट सैटल होनली भी बाहर जान देने और गॉवर्मेंट ली एक क्लासिफाई करना कि कौन दिती जावेगी ते इंडिया दी फूट सिक्योर्टी काफी मुसीबच से पैसाथ दीये और इंडिया दी एग्रिकल्चरल लैंड्स ओदा एक बहुत बड़ा एसेट है और ऐसे करके इंडिया हमीशे कोशिश कर दे कि एग्रिकल्चरल लैंड्स नो किसी तरीक किनाल सब्सक्राइब करना चाहिए कि इंडियन सिटिजन्स को पहला अनाच चल जवे ते इंटरनेशनल ट्रेड बाच होवे शायद इंटरनेशनल ट्रेड नो पहली प्राइरिटी रखन क्योंकि ज्यादा पैसा उत्थो बन सब्सक्राइब दूसरी गल है कि गौर्मेंट स्पेकुलेशन नो कंट्रोल करना चाहिए स्पेकुलेशन दा ए मतलब है कि जड़े आम किसान ने या उत्थे दे डिमेस्टिक लोग ने उननानो ऑपरचिनिटी नहीं मिली गई कि खोर जमीना खरीच सकन क्योंकि एनराइस बहुत उच्ची बो जी डेवलप्त होजे और जीजा साथ कल्चर या और साथे पिश्ड़े अलाक्यों जो पिंडा चो ही निकल दाया और जाथ बार ली कंपनीस ते बार ले लोग इनना जमीना थे आपने प्रॉफिट ली कबजा करना शुरू कार देंगे तो साथे कल्चर नों एक बहुत लेवल दे नालना स्टेट गवर्मेंट दे भी डिफर कर देने तो इसे करके ज़रूरी है तुसी जेडी भी स्टीट चे जमीन खरीदना चानने हो तुसी उत्थे दे लीगल एक्सपर्ट्सनल जरूर सुला करो कई एनराइस दा ये जेड़े लौ ने एनराइस दे नाल तो थोड़ा ज़्यादा लेनियंट है फैमा लोग दे मताबिक अगर तुसी एनराइ या ओसी ए कार्ड होल्डर है गए हो तुसी एक इंडियन रेसिडेंट तो एगरिकल्चरल लेंड गिफ्ट चे भी लेसा दे हो पर एक चीज त्यान रखे हो तुसी ए एगरिकल्चरल से एक NRO एकाउंट देवेच जानगे तुसी एक NRA होके एक रेगुलर एकाउंट चो पैसे नहीं रख सकते और इस NRO एकाउंट दी लिमिट यूएस दस लख डालर है और फैमा लोग दी वाइलेशन दी की पैनल्टीज हो सकते है अपा वो डिसकस कर देया पावें ही फैमा फैरा नालो काफी लिनियंट या पर एदा ए मतलब ने कि एदे वेच कोई जुर्माने नहीं नहीं ने फैमा लोग दी वाइलेशन दी नाल तो आनू तेन गुना जादा पैसे परने पैसा दे आर भी आ इनू जिनना पैसा भी उस उलंगना दे वेच इन्वावड देया और अगर तुसी पैनलटी पैंतो लगातार ओफी गलती का रहे हूं हर देन तो आनों पांच हजार द जुर्माना पैंदा रहेगा होरते होर इस जुर्माने दे आलना पांघ साल दी जेल भी हो उसा दी है फैमा लॉदे अंडर कई सारी या रेगॉलेशन्स आंदिया ने तुसी स्क्रीन वेच देख रहे होंगे आज ये सारी या रेगॉलेशन्स ता नहीं डिसकस कार पावेंगे क्योंकि ये वीडियो बहुत जारा वड़ी होजेगे पर तुसी इस गल्दा जरूरत याम रखना है अगर तुसी इंडिया दे वेच किसी भी लीगल एक्सपर्ट ना सलागार सा देऊ पावे एक वधिया अकाउंटेंट होवे या फिर एक बैंक दा मैनेजर ही क्यों ना होवे और जादा तो जादा ट्रांजेक्शन्स रिजर्व बैंक ओफ इंडिया वलो अप्रूड कितिय हुएं इंस्टिटीशन्स तो ही क्राइयां जान जिमेंकी बैंक्स विच्चो और इसे तरह ही फैमा लो दे उलंगना करन करके एक बिजनसमेन नूँ एडी ने हजार करोड़ दा भी जुर्माना लाया सिका और कुछ दिन पहला ही एडी ने महराश्ट्रा देवे 400 क्रोड़ जुर्माना लगाया एक कंपनी नो क्योंकि उन्हान ने फैमा लो दे मुताबिक पैसे आदे ट्रांसफर नहीं किते सीगे फैमा लो फिर भी कुछ एनराइज नो छूट दिन दाया क्यों कुछ तरह दी एग्रिकल्चरल लैंड्स खरीच सागदाया और ओदे ली आर्बी आ पर गौर्मेंट ले भी बहुत ज्यादा चैलेंजिंग हुएगा एक वधिया बैलन्स लबना जे दिन आल नेशनल इंट्रेस नो भी मिंटेन किता जा सके ते एनराइज दे इनन एमोशनल डिस्ट्रेस नो भी एड्रेस किता जा सके पर डेफिनेटली इस मुद्धे वेच वधिया बैलन्स लडना बहुत ज्यादा चैलेंजिंग होन वाला है असी उमीद कर दे अतौनवे वीडियो पसंद आई होवेगी असी काफी कोशिश कर रहे है कि साधी कम्यूनिटी नो होर एरियस दी नौलेज ते एक वधिया सेहत मिल सके साधी इस कोशिश देवे साथ प और झदा हम готов बड़ाद एर रらいस झालेज, पर जाए अटी चैलेज ए कर दोगह ट 상황 मेंईोग चैलेजश को घाले शिर आय थे ना भी बावेश